Hello students, welcome to ALLENJEE. तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक और नया क्वेश्चन आपकी ऑनगोइंग सीरीज ब्रेनस्टॉर्म के तहत। आई होप कि आप लोगों ने ये वाला सवाल ट्राई किया होगा, कोशिश की होगी। तो हम देखते हैं अब इसका एनालिटिकल किस तरह से हम इसको अप्रोच करेंगे, इस क्वेश्चन का Solution किस तरीके से निकालेंगे। तो देखते हैं भाई क्वेश्चन हमारा क्या है। Each of the N person, हमारे पास एन लोग हैं, हैव ए गन, हर एक बंदे के पास एक एक गन है, ठीक है, with one bullet which they fire randomly, हर एक के पास जो गन है उसमें एक एक ही बुलेट है, ठीक है, रैंडमली फायर करनी है एट एनी अदर पर्सन, आपस में ही किसी दूसरे पर्सन को फायर करनी है, ठीक है, समझ गए बात को। If all the shots are fired simultaneously, सारे के सारे शॉट एक साथ फायर करने हैं, एन लोगों को एक साथ गोली चलानी है, ठीक हुई बात, एक दूसरे पर ही चलानी है। And no one misses the target at which they aim and shoot, जिस पर भी वो टारगेट करते हैं और शूट करते हैं वो मिस नहीं होता, जिसको टारगेट करते हैं वो खत्म हो जाता है, ठीक हुई बात। यहां पे बोला गया है then P N denote the number of ways in which exactly one person is alive after shooting. PN क्या है, नंबर ऑफ वेज है, ऐसे तरीके हैं जिससे कि एन लोग आपस में एक दूसरे पर गोलियां चलाएं, एक ही गोली है सबके पास, लेकिन उस एन में से केवल केवल एग्जैक्टली एक ही बंदा जो है बचा रहे, बाकी एन माइनस वन क्या हो जाए, खत्म हो जाए। इसकी इसके जो नंबर ऑफ वेज उसको पीएन से डोनेट डिनोट किया गया है, और हमें P2, P3, P4, P6 की वैल्यूज पे कमेंट करना है, क्या वाकई में ये वैल्यूज आएंगी या नहीं आएंगी। समझ गए आप सवाल, ये हमारा। आप किस तरह से अप्रोच करेंगे समझते हैं। सबसे पहले P2 की बात करें, सिंपल P2 की बात करें। P2 का मतलब क्या है, what is P2? PN का मतलब क्या है, PN denote the number of ways in which exactly one person is alive after shooting out of n person, right. तो P2 का मतलब क्या होगा, दो लोगों में से गोलियां चली दो लोगों की, ठीक है बात, दोनों एक दूसरे पर गोलियां चलाएंगे। अब खुद पे तो गोली चलाएगा नहीं, जिस पे एम करना उस पर गोली चलाएगा। दो लोगों में से गोलियां चलेंगी, तो पूछा गया है यदि दो लोगों में गोलियां चली और एग्जैक्टली एक बंदा बचे, उसकी उसके नंबर ऑफ वेज कितने होंगे। तो आप खुद सोचिए इस बात को, दो लोगों में यदि बंदूक चलेगी तो एक दूसरे पे एम होगा, तो कोई चांस नहीं कि कोई बचे, डेफिनेटली जिस पे एम करेंगे वो शूट करेंगे जिसको, वो खत्म हो जाएगा। तो P2 का वैल्यू आप समझ सकते हैं सिंपल कॉमन सेंस से कि P2 का वैल्यू डेफिनेटली क्या आना चाहिए, जीरो ही आना चाहिए। आप बात समझ गए, P2 का वैल्यू क्या आना चाहिए आपका, जीरो आना चाहिए, क्योंकि दो लोगों में से आपस में एक दूसरे पे गोलियां चलेंगी तो कोई भी नहीं बचेगा, दोनों मर जाएंगे। तो एक बंदे की जिंदा रहने की प्रोबेबिलिटी जो है, जिंदा रहने के चांसेस जो है खत्म है, बिल्कुल भी नहीं है। तो P2 का वैल्यू आ जाएगा जीरो। ठीक है बात, ये बात बात खत्म हो गई, ठीक है। अब समझना, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, P3 के बारे में सोचते हैं। P3 क्या क्या हो सकता है। P3, P3 का मतलब क्या है, इसको समझते हैं। P3 का मतलब क्या है, तीन लोग हैं, आपस में गोलियां चली हैं तीनों में, तीनों ने आपस में गोलियां चलाई हैं, और तीनों ने जो गोलियां चलाई हैं वो क्या हुआ, किस तरह से चलाई हैं तीनों ने गोलियां, कि एग्जैक्टली एक बंदा बचा रहे। तो क्या क्या संभावना है मैं उसको समझने की कोशिश करता हूं। क्या क्या संभावना जरा देखना। पहला बंदा जिंदा बच जाए, सेकंड बंदा और थर्ड बंदा, तीन लोग हैं ना हमारे पास, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो क्या हो जाएगा, पहला बंदा जिंदा रह गया तो सेकंड और थर्ड में से भाई डेफिनेटली तीन लोग हैं तो तीन गोलियां तो चलेंगी, एक बंदा जिंदा रहा है तो किसी ना किसी जो दूसरे बंदे बचे कुछ बंदे हैं उनमें से किसी ना किसी एक को एक एक्स्ट्रा गोली लगेगी, राइट। तो जो सेकंड पर्सन है हमारा या थर्ड पर्सन है उनमें से किसी एक को एक गोली एक्स्ट्रा लगी, तो सपोज करो टू पे क्या क्या एक गोली एक बुलेट एक्स्ट्रा हो गई और थर्ड को एक ही गोली लगी, टू और थ्री दोनों खत्म हो जाएंगे, वन जो है जिंदा बचा रहेगा, ठीक है। इसके अलावा यही सिमिलर के कैसा बन सकता है बेटा, समझना जरा ध्यान से, टू को केवल एक गोली लगे और थ्री को क्या लग जाए, दो गोली लग जाए, और अब भी क्या है वन जो है बचा हुआ है, राइट। सिमिलर फैशन में यदि हम टू को जिंदा बचें तो दो केस बनेंगे, आप समझ रहे हैं। टू को यदि जिंदा रख दें, वन और थ्री के साथ सेम कार्यक्रम को कर दें तो दो केस ये बन गए। और कौन से केस बनेंगे, थ्री को यदि हम जिंदा रख दें तो वन पे दो गोली और जो है टू पे क्या हो, एक ही बुलेट लगे, वन पे एक बुलेट और टू पे क्या लगे, दो बुलेट लगे, ठीक है। तो इस तरह से P3 का वैल्यू कितना आना चाहिए हमारे पास, सिक्स आना चाहिए। आप समझ में आई बात को, कितने केसेस बनेंगे, P3 का वैल्यू डेफिनेटली क्या आना चाहिए, सिक्स आना चाहिए। ये वाला पॉइंट भी सही है। अब आगे इसमें P4 भी पूछा गया, P6 भी पूछा गया। अब इसको मैनुअली इस तरह से तो निकाल नहीं पाएंगे, हमें कुछ और सोचना पड़ेगा, यहाँ पे कुछ और सोचना पड़ेगा। समझना जरा कैसे सोचते हैं। यहाँ पे एक चीज पिक्चर में आती है डी अरेंजमेंट। हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे डी अरेंजमेंट करना पड़ेगा। आपको पता होगा, आप लोगों ने किया होगा, एन एनवलप है आपके पास और एन ही लेटर्स हैं, तो उनको आपस में डी अरेंज करने के तरीके होते हैं, डी एन जिसको बोलते हैं। क्या होता है डी अरेंजमेंट का मतलब कि जो one two three up to nth number के लेटर हैं उनके corresponding one two three up to nth number के एनवलप हैं। तो ऐसे केसेस जिससे कि पहला लेटर खुद के एनवलप के अलावा बाकी सब में जा सके, या फिर सेकंड जो लेटर है वो खुद के एनवलप के अलावा बाकी सारे एनवलप में जा सके। सिमिलर केस थर्ड के साथ है, सिमिलर केस फोर्थ के साथ है और सिमिलर केस एनथ के साथ है। तो ऐसे केसेस को हम क्या बोलते हैं, डी अरेंजमेंट बोलते हैं, डीएन बोलते हैं। ठीक है बात, क्या बोलते हैं, डीएन बोलते हैं। जैसे कि आपको पता होगा डीएन के अंदर जब हम निकालते हैं, डीएन की वैल्यूज निकालते हैं तो D2 का जो वैल्यू आता है, D2 का वैल्यू क्या आता है, वन आता है, D3 का वैल्यू टू आता है, D4 का वैल्यू कितना आता है, D4 का वैल्यू आता है नाइन, D5 का वैल्यू आता है 44। सिमिलर वे में आगे भी, भी जो है हमारे पास वैल्यू आते हैं। मेरे ख्याल से D6 का वैल्यू जो है कितना आता है, फिफ्टी थ्री, और ये मेरे ख्याल से टू सिक्सटी फाइव कुछ आता है। अब ये ऐसा नहीं है सर मैंने रट रखे हैं अपने आपको, आपको कैसे पता, इसका फॉर्मूला होता है प्रॉपर। डीएन का जो है हमारे पास एक फॉर्मूला होता है, क्या फॉर्मूला होता है, डीएन इक्वल टू हम ऐसे लिखते हैं factorial n One minus one upon factorial one plus one upon factorial two minus one upon factorial three plus one upon factorial four up to minus one की पावर एन और वन अपॉन फैक्टोरियल एन। कुछ इस तरह से डी एन का वैल्यू हम यहाँ पर निकालते हैं। खैर इतना लंबा बताने की जरूरत हमें नहीं थी, हमें तो सिंपल बोला था डी अरेंजमेंट का हम इस क्वेश्चन के अंदर यूज करेंगे। क्योंकि इसका यूज क्यों करेंगे इस क्वेश्चन में, क्योंकि जब हम फायर होगा, जब हमारे पास एन लोग हैं आपस में फायर करेंगे तो डेफिनेटली जो बुलेट, वो जो गोली लगेगी वो खुद जो बंदूक चलाएंगे, जो खुद की जो बुलेट है वो खुद को तो नहीं लगेगी ना, किसी दूसरे पर्सन को लगेगी। तो डेफिनेटली बेसिकली उसकी जो बुलेट है वो कहाँ जा रही है, दूसरे पर्सन के पास जा रही है। इस कारण से यहाँ पे डी अरेंजमेंट काम करेगा। राइट हुई बात, ठीक है। हमने P2 और P3 निकाल ली, अब हम P4 और P5, P4, P5 से P6 तक पहुंचने के लिए इसको जनरल फॉर्म में लिखने की कोशिश करते हैं। आई बात समझ में, इसको जनरल फॉर्म में लिखने की कोशिश करते हैं। तो देखना भाई, जनरल फॉर्म में मैं लिख रहा हूं यहाँ पे, मैं यहाँ पे PN लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। What is PN? PN का मतलब क्या है? PN का मतलब क्या है? मान लो P1, PN का मतलब है one two three up to N, ये जो है पर्सन है हमारे पास, इनमें से कोई एक बंदा यदि जिंदा रखना है उसके केसेस कितने बनेंगे। अब आ रही बात समझ, इनमें से एक बंदा जिंदा रखना है उसके केसेस कितने बनेंगे। तो सबसे पहले तो मैंने क्या किया, NC1। NC1 का मतलब क्या है, किस बंदे को जिंदा रखना है, एन लोग हैं उनमें से एक बंदे को मेरे को जिंदा रखना है, उसको मैंने सेलेक्ट कर लिया सबसे पहले NC1। ठीक हुई बात। चलिए इसके बाद क्या सिचुएशन बनेगी, इसके बाद क्या होगा, इसके बाद जो बचे कुछ एन माइनस वन लोग हैं, बचे कुछ एन माइनस वन लोग हैं, वो उनका आपस में क्या होगा, डीअरेंजमेंट होगा, वो वो तो सब लोग खत्म होने वाले हैं, केवल फर्स्ट पर्सन ही बचा हमारा बचेगा। एन माइनस वन लोग जो है खत्म होने वाले हैं, लेकिन उन एन माइनस वन लोगों में से एक पर्सन एक्स्ट्रा स्पेशल और होगा। आप कहेंगे सर ऐसा क्यों होगा, क्योंकि जब ये वाला जो बंदा, एक बंदा जो हमने बचा लिया है, जिंदा रह गया है, तो डेफिनेटली जो एन माइनस वन लोग हैं उनमें से कोई ना कोई एक पर्सन ऐसा होगा जिसको दो बुलेट लगेंगी, तो उसको भी सेलेक्ट करना पड़ेगा। एन माइनस वन से भी एक पर्सन को हमें सेलेक्ट करना पड़ेगा जिसको कितनी बुलेट लगी है, दो बुलेट लगी है। आ रही बात समझ में, ठीक हुई बात। और एन माइनस वन में से एन माइनस वन लोग जो हैं उनमें आपस में गोलियां चलेंगी, उनको डीअरेंजमेंट हमें करना पड़ेगा, लेकिन उनमें से एक पर्सन स्पेशल होगा जिसको दो गोलियां लगेंगी। तो समझना जरा ध्यान से, उनको डीअरेंजमेंट करने का तरीका हमने क्या लिख दिया, डी एन माइनस वन। समझ रहे हैं बात को? एन सी वन मतलब एक पर्सन सेलेक्ट कर लिया जो जिंदा रहेगा। N minus one C one का मतलब क्या है, जिस बंदे को दो गोली लगेगी उसको भी हमने सेलेक्ट कर लिया। और डी एन माइनस वन का मतलब क्या है, जो एन माइनस वन लोग हैं आपस में डीअरेंज होंगे, आपस में एक दूसरे को गोलियां चलाएंगे और खत्म हो जाएंगे, उसके cases D N minus one है। ठीक है। अब ये जो एक्चुअली ये N minus one C one है, इसको दो गोलियां लगी हैं। एन सी वन को मैंने पहले ही बाहर निकाल लिया था, एन माइनस वन पर्सन को मैंने डीअरेंज कर दिया, आपस में गोली लगा के खत्म हो जाएंगे। एक बंदा जो स्पेशल है उसको एक्स्ट्रा गोली लगी, और उसको एक्स्ट्रा गोली कौन मार रहा है, बाहर जो मैंने बाहर निकाल लिया जो पर्सन एन सी वन वाला, एन सी वन में से मैंने एक पर्सन बाहर निकाल लिया, वो बंदा इनमें से जो एन माइनस वन वाला बंदा है, ये जो बंदा है इसको क्या लगाएगा, एक्स्ट्रा दो गोली, इसको सिंगल बुलेट लगेगी, ये तो अलाइव रहेगा, ये वाला तो अलाइव वाला है, और ये टू बुलेट वाला बंदा है।
आ रही बात समझ में? लेकिन एक छोटी सी दिक्कत हो गई, इसको जो दो बुलेट लगी हैं उनमें से जो एक्स्ट्रा बुलेट है वो डेफिनेटली बाहर वाले बंदे ने मारी है। ठीक है भाई, ये क्लियर है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, एक यहाँ पे एक गड़बड़ हमने जो गड़बड़ कर दी, यहाँ पे एक केस जो मिस कर दिया इस पूरी सिचुएशन, वो क्या मिस कर दिया कि जब ये बाहर वाला बंदा है, ये बाहर वाला बंदा केवल और केवल किसी इनमें से एन माइनस वन बंदों में से किसी भी एक को एक गोली मारे और उसको केवल और केवल एक गोली लगे और दो गोली आपस में से ही किसी दूसरे बंदे ने मारी हो। आप समझ रहे हैं, जैसे यहां पे तो क्या हो रहा है, इसने जो गोली मारी है वो ऐसे व्यक्ति को गोली मारी है जिसको ऑलरेडी गोली लग चुकी है, फिर एक्स्ट्रा गोली और मार रहा है, दो बुलेट लगी है इसको। मैं कह रहा हूं ऐसा केस भी तो है जब ये जो बाहर निकालने निकाला जाने वाला बंदा अंदर वाले बंदे को एक्स्ट्रा जो एक्स अंदर जो बंदा है एन माइनस वन उनमें से किसी एक को खत्म करे और उसको केवल और केवल एक गोली लगे, दो गोली लगे, दो गोली किसी दूसरे बंदे को लगे। आ रही है बात समझ में? ठीक है, तो उस केस को लिखने के लिए हम क्या कर रहे हैं, यही जो एन सी वन है, यही जो एन सी वन है, इसको हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं किससे बेटा, इसको हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं पी एन माइनस वन से। सर ये क्यों किया आपने? ये पी एन माइनस वन का मतलब क्या है? ये पी एन माइनस वन का मतलब है यदि हमारे पास एन माइनस वन लोग होते और उनमें से हमें एक जिंदा बाहर निकालना होता तो उसके cases P N minus one one बनते, और जो एक जिंदा आपने बाहर निकाला, जिंदा बाहर निकाला है, उसको ये एन सी वन वाला फायर कर देता। ठीक हुई बात, समझ में आ रही बात, किस तरह से हमने ये दो केसेस बनाए? तो इस कारण से ये जो वैल्यू आएगी हमारी किसकी आएगी, पी एन की वैल्यू आएगी। थोड़ा सा और फर्दर इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। N C one multiply with N minus one C one D N minus one plus यहाँ पे आ जाएगा पी एन माइनस वन। अब सारी चीजें हम यहाँ से निकाल सकते हैं। जैसे सपोज करो मुझे डी थ्री निकालना है, सपोज करो मुझे डी थ्री निकालना है तो क्या आएगा थ्री सी वन, यहाँ क्या आएगा टू सी वन, यहाँ क्या आएगा डी टू, समझ गए बात को, डी टू, और यहाँ पे क्या आएगा plus P two. P two का वैल्यू तो अभी थोड़ी देर पहले निकाला था, जीरो आ गया था, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, कितना आएगा three into two into D two का वैल्यू कितना होता है वन प्लस जीरो, तो कितना आ जाएगा ओवरऑल सिक्स आ जाएगा। ठीक हुई बात। अब निकाल लेते हैं यहाँ से डी फोर, डी फोर कितना आना चाहिए इस फॉर्मूले के according four C one, right, यहाँ पे क्या आना चाहिए three C one, right, three C one, और साथ में यहाँ पे आना चाहिए डी थ्री प्लस यहाँ पे आएगा भाई P three equal to, solve कर लेते हैं four into three C one माने थ्री, डी थ्री का वैल्यू अभी थोड़ी देर पहले लिखा था मैंने, डी थ्री का वैल्यू कितना होता है भाई, डी थ्री का वैल्यू टू होता है, इसी फॉर्मूले से यूज करके निकाल सकते हैं, ठीक है। Into two plus P three अभी निकाला था सिक्स, तो कितना हो जाएगा सिक्स और सिक्स, ये ट्वेल्व इंटू फोर मतलब फोर्टी एट। पी डी फोर का वैल्यू हमारे पास कितना आ गया फोर्टी एट आ गया, पी फोर का वैल्यू कितना आ गया फोर्टी एट आ गया, ठीक है। ये बेसिकली किसकी वैल्यूज है हमारे पास, पी वाली वैल्यूज है, राइट।
ये हमारे पास पी थ्री है, ये हमारे पास पी फोर है। सिमिलर में पी फाइव भी निकाल लेते हैं, चलो हालांकि पी फाइव पूछा नहीं गया है, लेकिन पी सिक्स निकालने के लिए पी फाइव तो निकालना पड़ेगा। तो क्या आएगा, five C one into four C one, five C one into four C one into D four plus यहाँ पे क्या आएगा पी फोर, पी फोर कितना है फोर्टी एट। थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, five into four C one माने फोर, डी फोर का मतलब कितना है nine, four into nine plus forty eight, तो कितना हो गया जरा देखना, thirty six plus forty eight मतलब फोर्टी फोर्टी ये हो गया eighty four, eighty four into five कितना हो गया फोर ट्वेंटी। डी फाइव का वैल्यू डेफिनेटली कितना आएगा फोर ट्वेंटी। अब लास्ट हमें पी सिक्स और निकालना है, वहीं तक पहुंचना है। पी सिक्स का वैल्यू आना चाहिए six C one five C one D five plus four twenty. ठीक हुई बात, सॉल्व कर लेते हैं इसको फर्दर। कितना आएगा भाई सिक्स इंटू डी फाइव का वैल्यू थोड़ी देर पहले बताया था मैंने, डी फाइव का वैल्यू कितना था फोर्टी फोर प्लस फोर ट्वेंटी। थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं इसको, फोर्टी फोर इंटू फाइव कितना आएगा two hundred, two hundred twenty, two twenty और फोर ट्वेंटी कितना हो गया six forty, six forty into six ये हो गया थर्टी सिक्स हंड्रेड और टू फोर्टी, तो ये हो गया थर्टी एट हंड्रेड फोर्टी। ठीक है बात, तो ये जो पी सिक्स का वैल्यू है ये भी हमारा परफेक्टली सही है। इस तरह से हम क्या निकालेंगे यहाँ पे P two, P three, P four, P six. अब वहाँ पे आपने देखा कि डी पी एन का जो है हमारे पास रिकरेंस वाला फॉर्मूला आया, पी थ्री को यूज करके पी फोर निकाला, पी फाइव को यूज करके पी सिक्स निकाला, डायरेक्ट इंडिविजुअल पी एन का फॉर्मूला नहीं आ गया। जब तक छोटे थे टू था थ्री था तब तो हमने मैनुअली कैलकुलेट करके निकाल लिया, लेकिन डायरेक्ट फॉर्मूला हम नहीं निकाल सकते पी एन का। ठीक है, तो आई होप आप लोगों को ये समझ में आया होगा किस तरह से हमने एनालिटिकली इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है। अब आपका नेक्स्ट जो ब्रेन स्टॉर्म क्वेश्चन है वो कुछ इस तरीके से, इसको ट्राई कीजिए, फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज में। Thank you.